हेलो फ्रेंट्स में हूँ विशाल और यह है हमार पास एक ट्रक का अल्टरनेटर पिछली वीडियो के अंदर हमने इस अल्टरनेटर से 220 वोल्ट जनरेट करवाये थे अगर वीडियो नहीं देखा हो तो डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मिल राएगा उस वीडियो के अंदर इन सब प्रोब्लम का मैंने एक शांदर सा सोलूशन निकाला है यह हमार पास इलेक्ट्रिक साइकल की मोटर यह 350 वाट की एक मोटर है जब भी हम इसके अंदर वोल्टेज देते हैं तो हमारी मोटर चलने लगती है लेकिन डीसी मोटर के एक खास बात और होती है वह क्या काम भी करती है जैसे आप यहाँ पर देख सकतो हमें इसको हाथ से गुमा रहा है तो यहाँ पर हमें जो वोल्टेज मिल रहा था वह एक से दो वोल्टेज ही मिल रहा था अपर एक सिकंजे के अंदर लगा देंगे इसको और यहाँ पर इसको लगाने के बाद में चेक अब मेने इशको 6G नदर में लगा दिया, और यहां पर इसका मेक्सिमum वोल्टेज करेंगे कि हैं कि इसको डिल्मशीन से चलाने के बाद में तो फाइनली गाइज चल चलाते और चेक करेंगे इसमें वोल्टेज कितना निकल रहा है मिक्सिमाम फाइनली गाइज चल चुकी है पचास वोल्ट, बहुत जादा वोल्टेज निकाल रहा है यार यह जनरेटर का तो मतलब बाप है यारी है मैंने सोचा नहीं था इतना जादा वोल्टेज निकल जाता है इस थोटी सी मोटर से रुक यह जरा, वीडियो मागे बंड़ने से पहले इस चीज के बारे में जान लेते हैं यह है अगारों के दरफ से आने वाला इस्टिक वेक्यूम क्लीनर रेगेंसी यह रिचाज़बल पोटेबल एक वेक्यूम क्लीनर है इसके साथ मिलता एक मोटराइज ब्रस लगा हुआ जब भी में इसको पाउर देते तो ओटोमेटी गूंगता जो की डश्ट को एजिली कलेट कर लेता है फ्रंट में यह पर एलेडी लाइट लगी हुगी अंधरे में कर काम कर रहे हो तो इसली आप देख सकते हो एक वेक्यूम ट्यूब मिल जाती है एक टू-इन वन नोजल एक मल्टी परपस ब्रश इसके पाइप को अपने हिसाप से आप सेड भी कर सकते हो इसको चार्ज करने के लिए चार्जर और साथ एक होल्डर इसको यूज करना काफ अच्छा सक्षन पाउर देदेगी इसका अंदर लगी हुए ये बाइसो इमेच की पाउर्फूल बैटरी जो कि आपको आधे घंटे तक का बेकप दे देगी को चार्ज करने में चार से पांच घंटे लगेंगे इसके अंदर 5 लिटर का डेस्टिंख कैपिसिटी मिल जाता है इसके अंदर आपको 2 फिल्टर मिल जाते हैं एक हीपा फिल्टर और नोर्मर फिल्टर इस मशीन को पर्शेस करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है बस बिने किसी स्टेप आप ट्रांस्वार् पास पास अभी इसका अंदर वोल्टेज तो कभी अच्छा जनरेट हो रहा है अभी इसका एंपेर भी चेक करेंगे एंपेर के यहां पर आप दिख सकते कि मेरे पास एक बल्ब है 108 का और 108 का बल्ब में इसकंदर लगा दूंगा और डारेक्ली चलाएंगे कोई भी यहां पर यूज नहीं करेंगे कोई भी स्टेप अपने करेंगे डारेक्ली से यूज करेंगे हमें अगर इसका अंदर से एंपेर मिल रहा हुआ तो यहां पर यह जो बल्ब अच्छे से ग्लो कर जाएगा ठीक है तो अब यहां पर इसको चालू करता हूं मैं पहले दिरे दिरे उठा अब वाट का बल्ब गलो कर रहा है इससे आज तो आप यह वोल्टेज के साथ साथ एंपेर भी जनरेट कर रहा है यहां पर इतना जाना ग्लो नहीं हुआ कि रोसमी हो जाए लेकिन इसका अंदर एंपेर इतना निकल रहा है कि 50 वाल्ट के अंदर यहां पर यह जो बल्ब को को ईजीली चला रहा है तो यहांपर हम क्या करेंगे इसके अंदर इनवेटर बनाये था हमने वह इनवेटर लगाएंगे और इससे डार्यकली step up करेंगे और उसमें देखेंगे किस बिद्ट को चलाता है यह फिर फिर नहीं चलाता है उसमें एक रिक्स हीर रहेगा मेरा कि वो यूज आ चुके हैं और गाईस लोगों को काफी द्धा पसंद भी आ रही है ठीक है तो फानली आप यहाँ पर हम क्या करेंगे इसके जो इन्पुट वायरे देख से तो यह वाले जो कि हम इसके साथ में करेंगे ठीक है यह दोनों वायर जो है इस मोटर के साथ में कर लेतें कर देगस जब मोटर को हमाएंगे तो यहां पर आमारे जो है वोल्टेज कम रहेगा लेकर जाद सब्सक्राइब यहां पर यह सब्सक्राइंगे कि अब इन दोनों को एक्षिंग से सब्सक्राइब सassandra आपकोट में रख लगांगताँ में यहां पर में लगाध हूं पर दिया हुआ दिए और फाइल चाला करते हैं और यहां पर देखे कितना जाधा चलुब चल रहा है यहां पर मारा मशिन और यहां यहां पर मैं तोड़ा इसफिद बड़ा देता हूं just कि अनदो एक सो फचा सबस्क्त है इस काफो अच्छा निकाल रहा है काफी लो ड mixed up तो अब यहां पर काको बाल्ब लगाएंगी और बाल को देखेंगे घ्लो कितना करता है चाल देता हो गांषब यह जो है इस अवर लगा दिया है अब यहांपर का निक्षयन करते देता है ऐखिए अब यहांपर कि अब इसको चलाता हूं तो फानली गाइज यहां पर वोल्टे जन्ट ओ गाइज बहुत कम यहां पर चल रहा है यार मैंने इसको पूरा भी चलाया बीदू फोड़ा से लाया और हमारा जुबल्ब चलना इस्टार्ट हो चुका है देखो वापिस से लाता हूं मैं हुआ है अच्का यह कि तो फैसे तो बल्ब वहां है वी तो 설फ फूरा भूण कर रहा है वाल्ट है जिए जब रहे हैं तो इस ही किल ना अश्वाश्य कर रहा है निया जांड को मैं कम स्पीड कर रहा हूं कम जल रहा है पूरा स्विड खरम ए लेगिए बैस्व यहार है मतलब यकीर नहीं होता एक DC motor हमारे 100W का Bulb को इजी ले चला रही हो और स्विड देख सकतों काफी कम है कोई काफी पाइए उपैसे में चलाता हूं लेकिन यहां पर लोड काफी जादा लेरी है मतलब लोड मशीन तो नहीं ले लेकिन मेरा यूद को काफी काफी ताकत लगानी बड़ी उसको तो यहां पर वपिशालू करते है enroll भाए साब पूरी फूरी फूरी फूल स्पीड में चल रहा है यार इसाब यार यह यह जो ना यह जो मोटर से ज्यादा करेंट निकाल रहे है जब हमने इसको ट्राइ कराता ना जब आपको दिखाया था मैंने तो उसका अंदर बस LED बल्ब लगा के दिखाया था क्यों कोई को उसके काराण यह था कि हमने 100 W का बल्ब भी लगाया था लेकि नहीं गुलो कर पा रहा था तो यहां पर हमने क्या कि वह वीडियो का अंदर द आप दिखें तो यह चारहारार रुपय का बल्ब दूसरी बात इसको यूज करना काफी ज्यादा डिफिकल का इसको यूज करने में काफी सिंपल सा गाम है बस यहां पर आप देखें को कि मैंने इस टाप जुगार लगाया और यहां पर इसको चला कर दिखाया आपको ठीक वीडियो के आपको अच्छा लगा था कि मतलब इसमें अच्छा कासा वोल्टेज कर रहा था या फिर हमाइज की ए रखेंशे कहरा है अच्छा कासा जन्ने आप इसकी हो धार डगार तो मूझे सबसे ज् smeutu मोर मुझे आ धर निगि अखर इुग्हां और शाइज कर सकते cow वाली वाला वीडियो आपको अच्छा लगा हो और कुछ इंफोर्मेशन मिली हो अगर आपको कुछ सीखने के लिए मिला हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करें ना और मिलते हैं नेक्ट वीडियो के अंदर जेहिं जेह बारत बारत बाइर बड़ी